स्वागत है आपका रस्लिंग चैंपियन यूटूब चैनल पर तो इस वीडियो में हम बात करने वाले ऐसी पांच बाते हैं जो ड़ली में अंस्क्रिप्टड गई हैं और ये पांच बाते हैं शायद आपको नहीं पताऊंगी तो ये वीडियो बहुत ही इंड्रस्टिंग हो के हेड पर ब्राउग लेडियो आको यह वह उसे बाउग नहीं तो मैच की एलेक्रिसीटी से एक यह पंच कर एगा हो बॉत बात की लिएुब आति दिशे पंच mitigation के लिए तो यह इंसिडेंट बहुत हो सब्सक्रिंट जब बते करते हैं दूसरे इंसिडेंट के बारे में तो ये इंसिडेंट हुआ था स्मैक डर लाइव में और ये किया था बीक कैस ने जैसे कि आपको यह वो सेगमेंट याद होगा कि जब बीक कैस और मीनी डेनल बैन के बीच में बात चित होनी थी जिहां मीनी डेनल बैन एक बच्चा डेनल बैन के कपड़े पहन कर आ गया था मतलब यह ने बेज दिया था यहां पर रियल में सेगमेंट यह था कि बीक कैस उस मीनी डेनल बैन को बुरा बला बोलेंगे और इसके बाद उनके सिर्फ पर बिग बूट मारेंगे लग पैर मारेंगे उनके सिर्फ पर और उसी वक्त यह सेगमेंट क्लोज लेकिन बीक कैस को लगा कि मैं इस सेगमेंट को और भी अच्छा बना सकता हूं विस्विक मैं से रिक्स्ट की कि कि क्या मैं उस मीनी डेनल बैन के सिर्फ पर रहलात मारने के बाद पंच मार सकता हूं यहाँ पर Vince McMahon ने नाम बोल दिया और इसके बाद जब बिग कैस ने रेफरी से पूछा कि क्या मैं ऐसा कर सकता हूँ तो रेफरी से ने भी नहां कर दिया तो जब यह सेग्मेट लाइव शुरू हुआ तो हमें वही सब कुछ देखेने को मिला जो सग्रिप्ट में लिखा था लेकिन जो Vince McMahon ने मना किया था वही बिग कैस ने किया बिग कैस ने मिल रेफरी में के बिग बूर मारने के बाद पंचेस माने लग गे उनके चेहरे पर और यह एक Unsecreted Movement में से एक आ गया और इसके बाद Vince McMahon बहुत ही नलाज हुए बिग कैस से और यही वज़ा है कि Vince McMahon ने बिग कैस को भी रिलीज कर दिया है जोड़ी से तो यह इस लिग मैंने बहुत ही पॉपलर हुआ था और हाँ वैसे में ज्यादा रखता नहीं हूँ फिर वी हम इस वीडियो में लाइक एम रखते हैं 120 लाइक्स का अगर आपने यह लाइक्स पूरे कर दिये तो आपको ऐसी वीडियो और देखने को मिल जाएंगी इस चैनल पर तो बहुत करते हैं तीसरे नंबर की तो जो तीसरे अंस्क्रिप्टेड मूउमेंट है वो है शेन मिकमैन और रोमर रेंग्स का तो जैसे आपको याद होगा कि सवावल सीरीज में मैं मैंस देहिन को मिला था जो था टीम रॉवर्स टीम स्मैकडाउन तो जब शेन मिकमैन ट के लिए डेड़ से हो गए आप अंदर जला सकते हैं कि शेन मिकमैन को रेफरी की हल्प से बैक्स्टे लिया जा रहा था और इसके बाद बैक्स्टे से न्यूज आती है कि यहां पर शेन मिकमैन की एक करीब टूट चुकी है तो जहीं भी एक अनसेक्रिट मूउमेंट में से पर इंटरेस होती है वहां पर सभी खड़े ते और उसी के बीच पर टैटस ओनील और यहां पर जब डैनल विए की स्पीच खतम हुई तो तभी सब बैक्स्टेज जाने लगे तो अब यहां पर टैटस ओनील ने सड़नली विविस्ट में का हाथ पकड़ लिया और कहा कि ल तो यहां पर टैटस ओनील के इस कारणा में से में बहुत जाद नाराज हो गए तो दो मीनों के लिए फैर कर दिया डड़ली से और उन्हें पांच हजार डॉलर्स का फाइन लगा दिया तो यह सेग्मेंट बहुत ही पाफलर हुआ था एज ए अनसेक्रिट मुमेंट तब अ अनसेक्रिट सेग्मेंट हुआ रो में और यह किया गया दरॉक के द्वारा जब वो रॉक एपिसोड ओफेर गया तब हमें दरॉक की एंटरस दिखने को मिलती है और लोग आते हैं उस रिंग पर अपने फैंस के साथ बाते करने जब दरॉक बात कर रहे थे अपने फैंस के वक्त जिहां यह रोग के ओफेर सेग्मेंट में यह हुआ था तो दरॉक ने सियां बंक को कॉल किया और वो कॉल उठाया भी गया सियां पंक के द्वारा तो यह बात उस टाइम कि हजब रोड़ोई ने निकाल दिया था सियां बंक को अपनी कंपनी से तो यह थी वो पांच बात हैं जो अंसेटेड हुई है यह थी में तो आपके कमेंट के बताए कि आप यदियो कैसे लगी और बताए कि आपकी कौन सी वेट रही है यह थी पांचों में से तो यह थी आज की वीडियो बच्छे लाइक करें अड़ोई की रिटे जानकारी के लिए चैनल सब्स्क्र अगर से ले लेखें को वीडिवाने